आज हम भारतीय संविधान के अंतर्गत भारतीय राष्ट्रपति की वीटो पावर या निषेधाधिकार शक्ति उसके बारे में बात करेंगे। सामान्यतः दुनिया के हर लोकतांत्रिक देश में जो कार्यपालिका का प्रमुख होता है, राष्ट्रपति या जो भी हो, उसे यह शक्ति दी जाती है कि वह विधायिका द्वारा पारित किसी विधेयक या बिल को अधिनियम बनने से रोक सके और यह शक्ति दो कारणों से दी जाती है। कि यदि विधायिका कोई ऐसा कानून बना रही है जो संविधान की मूल भावना के विपरीत या उसके खिलाफ है, उस कानून को बनने से रोका जा सके। दूसरा, यह विधायिका ने कानून के जो कुछ प्रमुख पक्ष हैं उन पर पर्याप्त विचार विमर्श नहीं किया है और जल्दबाजी में उसे पारित कर दिया है, तो ऐसी भूल को सुधारा जा सके, इसलिए राष्ट्रपति को ऐसी शक्ति दी जाती है। सामान्यतः जो दुनिया के लोकतांत्रिक देश हैं उनमें वीटो पावर या वीटो शक्ति चार प्रकार की है। पहली आत्यंतिक वीटो। आत्यंतिक वीटो शक्ति का अर्थ है कि जो विधायिका द्वारा पारित किसी विधेयक को पूरी तरह खारिज, जो विधायिका जो किसी विधेयक को पारित करती है, संसद पारित कर, पारित करती है, उस विधेयक को राष्ट्रपति या कार्यपालिका का प्रमुख पूरी तरह खारिज कर दे। भारत के राष्ट्रपति के पास ऐसी शक्ति है। इंग्लैंड के जो क्राउन के पास ऐसी शक्ति थी, लेकिन 1688 के बाद इंग्लैंड के क्राउन के पास से यह शक्ति समाप्त कर दी गई। उसके बाद दूसरा वीटो या दूसरी वीटो पावर शक्ति आती है, विशेषित वीटो। इसका अर्थ है कि इसके अंतर्गत एक विशेष बहुमत के आधार पर विधायिका द्वारा खारिज किया जा सकता है इस वीटो को। संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति के पास यह शक्ति है और भारत के राष्ट्रपति के पास ऐसी शक्ति नहीं है। इसके बाद निलंबनकारी वीटो। इसका अर्थ होता है कि कार्यपालिका का प्रमुख या राष्ट्रपति उसके पास किसी विधेयक को पारित करके संसद द्वारा भेजा जाता है तो कार्यपालिका का प्रमुख या भारत का राष्ट्रपति उस विधेयक को खारिज ना करके उस पर पुनर्विचार करने के लिए संसद या विधायिका के पास भेज देता है और विधायिका उस विधेयक को पुनः साधारण बहुमत से पारित करके राष्ट्रपति के निलंबनकारी वीटो को खारिज कर देती है। ऐसी स्थिति में भारत के राष्ट्रपति या कार्यपालिका के प्रमुख को उस विधेयक पर अनुमति देना बाध्यकारी हो जाता है। जो फ्रांस का राष्ट्रपति है उसके पास ऐसी वीटो की सीमित शक्ति है, लेकिन भारत के राष्ट्रपति के पास शक्ति कुछ अलग प्रकार की है। इस पालिका का प्रमुख या भारत का राष्ट्रपति होता है, वो संसद या विधायिका द्वारा पारित किसी विधेयक पर ना तो सकारात्मक प्रतिक्रिया देता है, ना तो नकारात्मक प्रतिक्रिया देता है और इसके बजाय उस विधेयक को अपने पास पड़े रहने देता है। अर्थात वह विधेयक को अनुमति देने के लिए हाँ भी नहीं करता और ना भी नहीं करता। इसके बाद अगर भारत के राष्ट्रपति की वीटो शक्ति के बारे में बात की जाए तो वो इस प्रकार है, जब संसद किसी विधेयक को पारित करती है और राष्ट्रपति उस पर जब तक हस्ताक्षर नहीं करता है, तब तक वह विधेयक कानून या अधिनियम नहीं बन सकता है। तो अनुच्छेद 111 के तहत संसद पारित किए गए किसी विधेयक को राष्ट्रपति के समक्ष प्रस्तुत करती है। तो राष्ट्रपति के पास चार विकल्प होते हैं। वह तो विधेयक को अनुमति देने की घोषणा कर सकता है, वह अनुमति नहीं देता है या उसको अनुमति देने की घोषणा नहीं करता है। यदि वह विधेयक धन विधेयक नहीं है तो राष्ट्रपति को उस विधेयक पर या उसके विधेयक के किसी उपबंध पर कोई आपत्ति है तो वह संसद को उस विधेयक अर्थात लोकसभा और राज्यसभा को उस विधेयक पर पुनर्विचार के लिए भेजता है अपने कुछ सुझावों के साथ में। अगर संसद उसके सुझावों को मानती है और नहीं भी मानती है तो उस विधेयक को पुनः मूल रूप में पारित करके राष्ट्रपति के पास भेज देती है। तो राष्ट्रपति के पास अब कोई दूसरा रास्ता नहीं होता है और उसे उस विधेयक पर हस्ताक्षर करने ही होते हैं, अर्थात वह पुनः या उसके बाद दोबारा भेजे गए पारित किए गए विधेयक को उस पर हस्ताक्षर करने ही होते हैं। इसके बाद तो भारत के जो राष्ट्रपति है उसके पास विशेष वीटो की शक्ति नहीं है, जबकि संयुक्त राज्य अमेरिका के पास है और सीमित रूप के अंतर्गत किसी प्राइवेट सदस्य, इसके अंतर्गत किसी प्राइवेट मेंबर जो लोकसभा का हो या राज्यसभा का हो, उसके द्वारा कोई विधेयक प्रस्तुत किया जाता है जिसपे जो सत्तारूढ़ मंत्रिपरिषद होता है उसकी सलाह उस विधेयक के पक्ष में नहीं होती है, तो वह मंत्रिपरिषद राष्ट्रपति को यह सलाह देता है कि वह उस विधेयक पर अनुमति ना दे। तो ऐसी स्थिति में राष्ट्रपति आत्यंतिक वीटो की शक्ति का प्रयोग करता है, उस विधेयक पर अनुमति नहीं देता है। लेकिन यदि राष्ट्रपति के पास कोई विधेयक भेजा गया है और राष्ट्रपति के पास अनुमति उस विधेयक के लिए नहीं मिली है, अनुमति से पूर्व वह सरकार गिर जाती है, तो सरकार गिरने के बाद चुनाव के बाद नई लोकसभा का गठन होता है और नई मंत्रिपरिषद बनती है। तो नई मंत्रिपरिषद उस विधेयक को स्वीकार, नई मंत्रिपरिषद उस विधेयक को राष्ट्रपति को अस्वीकार करने के लिए कहती है या उसे सलाह देती है, तब राष्ट्रपति आत्यंतिक वीटो का प्रयोग कर सकता है। इसके बाद बात आती है भारत के राष्ट्रपति के पास निलंबनकारी वीटो, इसके बारे में अब जानते हैं। यदि कोई विधेयक धन विधेयक है, है या संविधान संशोधन विधेयक है, इससे भिन्न कोई विधेयक है, अर्थात धन विधेयक या संविधान संशोधन से भिन्न कोई विधेयक है, उस विधेयक को पुनर्विचार के निर्देश के साथ राष्ट्रपति संसद को लौटा सकता है। लेकिन संसद पूर्ण बहुमत से उस विधेयक को पुनः पारित कर देती है तो राष्ट्रपति के पास उस विधेयक को भेजती है, तो राष्ट्रपति अनुमति देने के लिए बाध्य हो जाता है। इसके बाद भारत के राष्ट्रपति के जेबी वीटो की बात आती है। यह सबसे प्रभावी वीटो के रूप में है या यह सबसे प्रभावी वीटो शक्ति के रूप में है। जैसे अनुच्छेद 111 में बताया गया है कि राष्ट्रपति संसद द्वारा पारित विधेयक को यथाशीघ्र लौटा देगा। इसकी कोई निश्चित अवधि अनुच्छेद 111 के तहत संविधान में नहीं दी गई है। तो राष्ट्रपति इस स्थिति का फायदा उठाकर किसी भी विधेयक को अनंत काल के लिए अपने पास रोक सकता है, अर्थात उस पर अनुमति नहीं देता है। ये उन्नीस सौ छियासी का भारतीय डाकघर संशोधन विधेयक, जो कि प्रेस की स्वतंत्रता के विरुद्ध बताया गया था, उस समय तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर ज्ञानी जैल सिंह के समक्ष प्रस्तुत किया गया था, लेकिन डॉक्टर ज्ञानी जैल सिंह इस विधेयक के प्रावधानों के, के पक्ष में नहीं थे, इसलिए ना तो उन्होंने इस विधेयक को अनुमति दी, न अनुमति देने से इनकार किया और ना ही मंत्रिपरिषद के पास पुनर्विचार के लिए भेजा। तब से उन्नीस सौ छियासी से लेकर अब तक वह विधेयक राष्ट्रपति की मेज पर ही पड़ा है और अब तक उस पर कानून नहीं बना है और संभवतः भविष्य में बनने की संभावना भी नहीं है। इसके बाद अगर राज्यों के विधेयकों पर राष्ट्रपति की वीटो पावर की शक्ति का विस्तार देखा जाए तो इस प्रकार है। जब राज्य विधानमंडल कोई विधेयक पारित करके राज्यपाल के पास भेजता है उसकी अनुमति के लिए या स्वीकृति के लिए, तो अनुच्छेद 200 के तहत राज्यपाल के पास चार विकल्प होते हैं। या तो वह विधेयक पर स्वीकृति देने की घोषणा करेगा, या विधेयक पर अनुमति रोक लेगा या रोक सकता है। यदि धन विधेयक से भिन्न विधेयक है तो विधानमंडल को पुनर्विचार के लिए राज्यपाल लौटा सकता है। इसके बाद चौथा विकल्प होता है राज्यपाल के पास कि वह राष्ट्रपति के विचार के समक्ष ये विधेयक राष्ट्रपति के पास भेज सकता है, क्योंकि राज्यपालों को अगर यह लगता है कि इसके द्वारा संविधान की भावना पर या संविधान के मूल स्ट्रक्चर पर चोट पहुंचाई जा रही है या केंद्र और राज्य के संबंध प्रभावित हो रहे हैं, हैं या न्यायालय के विशेषाधिकार या उनके क्षेत्राधिकार प्रभावित हो रहे हैं, तो राज्यपाल ऐसे विधेयक को राष्ट्रपति की अनुमति के लिए भेज देता है। और राष्ट्रपति के पास अनुच्छेद 201 के तहत तीन विकल्प होते हैं। पहला विकल्प होता है वो अनुमति देने की घोषणा कर सकता है, वो अनुमति रोक सकता है, वह अर्थात राष्ट्रपति राज्यपाल को निर्देश दे सकता है कि वह विधेयक राज्य के विधानमंडल को पुनर्विचार के लिए लौटा दे। यदि राष्ट्रपति द्वारा पुनर्विचार को भेजे गए विधेयक को राज्य विधानमंडल छह महीने के भीतर उस विधेयक पर पुनर्विचार करके संशोधन सहित या बिना संशोधनों के राष्ट्रपति को भेज देता है या उसे भेजना ही होता है। लेकिन इस बार भी राष्ट्रपति, लेकिन इस बार भी राष्ट्रपति चाहे तो अनुमति देने से मना कर सकता है या राष्ट्रपति अनुमति देने के लिए बाध्य नहीं है, क्योंकि अनुच्छेद 201 में सिर्फ इतना ही लिखा है या कहा गया है कि राष्ट्रपति के समक्ष इसके विचार के लिए फिर से प्रस्तुत किया जाएगा, ना कि राष्ट्रपति एक तय सीमा समय अवधि में विधेयक पर अनुमति देने के लिए बाध्य है। तो ये तो हुआ राष्ट्रपति की वीटो शक्ति या निषेधाधिकार शक्ति।